नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख, BCN NEWS के प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। डालते एक नजर प्रदेश की खबरों पर। हमीरपुर जिले में द लोनी अर्बन क्रेडिट सहकारी समिति की ओर से कोविड 19 महामारी से पीड़ित मरीजों की निशुल्क सेवा के लिए समिति ने मेडिकल एम्बुलेंस जिला प्रशासन को दी है। एम्बुलेंस को कलेक्ट्रेट से हरी झंडी दिखाकर जिला अधिकारी ने मरीजों की निशुल्क सेवा के लिए रवाना किया। इस दौरान जिले के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों सहित अन्य कलेक्ट्रेट कर्मचारी उपस्थित रहे।
हमीरपुर जिले के कलेक्ट्रेट ग्राउंड से एलयूसी सहकारी समिति के अध्यक्ष द्वारा स्वास्थ्य विभाग को एंबुलेंस दी गई। एंबुलेंस में ऑक्सीजन सिलेंडर, ऑक्सीमीटर सहित corona मरीज को पड़ने वाले मेडिकल का पूरा सामान है। एंबुलेंस को समिति के अध्यक्ष ने जिलाधिकारी अधिकारी ज्ञानेश्वर त्रिपाठी को मरीजों की सेवा में सौंपा। जिलाधिकारी ने कार्यालय के बाहर से एंबुलेंस की हरी झंडी दिखाकर मरीजों के लिए रवाना किया। एंबुलेंस मौदाहा सीएचसी में आने वाले मरीजों के लिए दी गई है।
बिल्कुल जो है the Loni urban multi state credit and thrift बहुराज्यीय सहकारी समिति द्वारा इसके जो मेंबर्स हैं, जो अध्यक्ष हैं श्री निसार अली जी, श्री इमरान खान जी और इनकी पूरी टीम के द्वारा आज मौधा हमारी सीएससी है, उसके लिए एक एंबुलेंस दिया गया, जिसका कि उपयोग यहाँ जनपद के जो हमारे लोग हैं उनके लिए जो है ये लाभकारी होगा। और ये बड़ी खुशी की बात है कि ये जो एंबुलेंस दिया गया है यह एसी वाहन है तथा इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर फ्लो मीटर सहित सभी सुविधाओं से युक्त है। मैं इसके लिए जो है इस सोसाइटी का, समिति का और इसके जो एनजीओ हैं उसके जो मेंबर्स हैं, इन सब का बहुत ही साधुवाद करता हूं कि इन्होंने जनपद में स्वास्थ्य सेवाओं के सुधार में अपना योगदान दिया।
BCN NEWS के लिए हमीरपुर से रमाकांत विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
सुल्तानपुर से बड़ी खबर सामने आई है। अखंड नगर कादीपुर सड़क मार्ग पर देर रात घर लौट रहे व्यक्ति की कनपटी पर असलहा सटाकर गोली मारकर निर्मम हत्या कर दी गई है। मृतक की पहचान नजदीकी पौधन रामपुर निवासी जितेंद्र सिंह पिंटू पुत्र राजराम सिंह के रूप में हुई है। प्रतिदिन 11 बजे रात को गुजरता था मृतक, हो गई रेकी। और बताया जाता है कि पिंटू और जितेंद्र अपनी हीरो होंडा मोटरसाइकिल से प्रतिदिन एक ही समय रात्रि में अकेले जाता था। इसी तरह सोमवार की रात भी पौने ग्यारह बजे वह रघुवीर नगर पहुंचा था। तभी बाइक सवार कुछ लोगों ने पिंटू को ओवरटेक कर पिंटू की बाइक को रुकवा लिया। बदमाशों ने युवक की कनपटी पर गोली मार दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हुई। हत्या की सूचना मिलते ही लोगों की भीड़ मौके पर जमा हुई। भीड़ ने एम्बुलेंस और पुलिस को घेर लिया।
और तत्काल गिरफ्तार करने की मांग करने लगे। प्रदर्शनकारियों को उग्र होते देख कई थानों की पुलिस बल को बुलाना पड़ा। रात्रि के डेढ़ बजे तक यह बवाल चलता रहा। मृतक के बेटे ने लिया हत्यारों का नाम। घटनास्थल पर मृतक के बेटे आदर्श चौदह साल ने पहुंचकर पुलिस के सामने राज उगले। उसके मुताबिक हफ्ते भर पूर्व कुछ लोगों ने घर आकर धमकी दी थी कि अपने बाप को समझा लो वरना अंजाम भुगतना। इस पूरे मामले में हाल ही में हुई एक कहासुनी को लेकर घटना जोड़ी जा रही है। देर से पहुंची अखंड नगर पुलिस। वारदात के बाद जब स्थानीय लोगों ने घटनास्थल से अखंड नगर थाने पर फोन किया तो सीयूजी नंबर बंद बता रहा था। लोगों ने 12 नंबर डायल कर टीम को मौके पर बुलाया। सूचना पर कादीपुर की पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। उसके बाद काफी देर अखंड नगर की पुलिस जब मौके पर पहुंची तो ग्रामीणों ने रोष व्याप्त हो गया था।
थाना अखंड नगर के ग्राम पौधनपुर रामपुर निवासी जितेंद्र सिंह उर्फ पिंटू पुत्र राजा राम, उम्र लगभग 40 वर्ष, अपने घर पौधनपुर रामपुर से कादीपुर की तरफ जा रहे थे। अज्ञात तीन व्यक्तियों के द्वारा इनके सर पर गोली मारकर इनकी हत्या कर दी गई। इनके परिजनों की तहरीर पर पंकज धीरज पुत्रगण राम प्यारे राम प्यारे निवासी पौधन रामपुर एवं रमेश वर्मा निवासी पीपरी तथा तीन अज्ञात व्यक्तियों के विरुद्ध 302 का अभियोग पंजीकृत किया गया है। शव को पंचायतनामा एवं पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया है तथा आरोपीगण को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया है। घटना का अनावरण करने के लिए एक टीम गठित की गई है। शीघ्र ही इसका अनावरण सुनिश्चित कराया जाएगा।
BCN news के लिए सुल्तानपुर से प्रमोद यादव की रिपोर्ट। तो आज के प्रदेश की खबरों में वक्त हो चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।